नबश्कार दोस्तों स्वागत करता हूँ मैं आप सबका एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल टेक्निकल अस्रमें दोस्तों आचे इस वीडियो में हम जानेंगे कि HAL के द्वारा बनाएंगे FOC स्टैंडर्ड तेजस यानि कि Final Operation Clearance स्टैंडर्ड की जो तेजस हैं वो किस तरीखे से IOC Fighters जेट से उससे बहतर कैसे हो सकता है यानि कि Initial Operation Clearance वाले जेट से बहतर कैसे होगा दोस्तों जैसे कि आप सभी को मालूम है कि HAL अभी हाली में अपने Light Combat Aircraft तेजस की पहली Operation Clearance Standard की उडान परिक्शन किया था जो की सफल रहा इसमें तेजस SP-21 को Air Commodore द्वारा सुन चालित किया गया था जिसे के मुथान ने जो कि Retired है Indian Air Force से उन्हों ने इसका टेस्ट किया था और 40 मिनट तक SP-21 ने उडान भरी थी HL के तरफ से बयान आया है उसमें कहा गया है कि HL ने SOP यानि के Standard Operating Procedure जारी करने के बाद 12 महिनों में ये record हासिल किया है जो कि एक बहुत बड़ी उपलब दिमानी गई FOC तेजस को और अधिक उनत कहा जा सकता है और Indian Air Force LCA IOC को शामिल करने के बाद सुझाए गए सुधारों के प्रिप्साथ इस FOC वाले तेजस को विक्सित किया गया था एचेल ने कहा कि FOC वाला तेजस इसमें कई सारे सुधारों को लागो किया गया है और ये FOC Initial Operation Clearance के बेड़े के Optional Feedback पर आधारित थे दोस्तों आप बता दें कि Indian Air Force जल्द ही 18 Flying Bullet Squadron के लिए 16 FOC Standard तेजस को शामिल करेगा जहां पहले से ही तेजस Squadron 45 यानि कि Flying Dagger के स्थापन की गई थी जिसमें 16 IOC तेजस शामिल थे एक बार सभी 16 FOC तेजस डिलीवर हो जाने के बाद HAL IOC यानि कि Initial Operation Clearance वाले तेजस को Final Operation Clearance Standard में कवर करेगा और फिर तेजस MKI बनाने के लिए इन लिया जाएगा यहां यह बताया गया है कि IOC तेजस से FOC तेजस बहतर कैसा हो सकता है और नए Fighter Jet में क्या-क्या बदलाव किये गए हैं सबसे पहली बात करते हैं रेंज की LCA तेजस IOC संस्क्रंड की सबसे बड़ी आलोशना इस बात में की जारी थी कि इसकी सीमित रेंज है और इसमें जो इंदन के शमता है वो भी काफी सीमित है IOC तेजस वर्तमान में 1200-800 लीटर की शमता के दो टैंक रखता है लेकिन FOC स्टेंडर तेजस अब सेंटर लाइन में 725 लीटर की शमता वाला एक अथ्रिक टैंक बिस में मिला है जो इसकी फ्यूजलेस के सेंटर में होता है इसकी बात बात आती है मिड एर रिफ्यूलिंग की इसकी रेंज को बढ़ने के लिए FOC तेजस को पहली बार मिड एर रिफ्यूलिंग प्रोब का इस्तमाल किया गया है जिसका मतलब यह है कि आप इंधन के चिंता नहीं की जा सकती और यह लंबे समय तक अपने मिशन में उ अब बात करते हैं आटो तोप की यानि कि आटो कैनन की FOC तेजस में GSH-23 आटो कैनन जिसमें ट्विन बैरल 23 mm गन लगाई गई है आटो कैनन में बहतर सौफ्ट्वेर है और इसे जमीन बर परिक्शन किया गया है जल्दी तोप का परिक्शन उसकी वाई उद्धक शमताओं के लिए भी किया जाएगा यानि कि इसके air combat capabilities के लिए भी इसका परिक्शन किया जाना है अब बात करते हैं BVR मिसाइलों की LCA FOC तेजस भविशे के लिए extra BVR मिसाइल है यानि की beyond visual range को भी ले जाने में शक्षम है 110 km range वाली अस्त्रा मिसाइल जो कि सोदेशी नेर में थै यह BVR air to air मिसाइल है और इसे तेजस पर लगाया जाएगा अब बात करते हैं agility की FOC तेजस में भैतर गतिशिल्टा यानि की maneuverability होगी और साथी agility भी होगी जो तेजस की कम गति पर 8G force को छोने में मदद करेगी जिससे इसका flying envelope बढ़ेगा तेजस 3G से 8G तक का युदभ्यास कर स सकता है इस तरह की बहतर गतिशिल्टा को प्राप्त करने के लिए flaps के सहित इसकी जो यांत्रिक प्रणा लिया है उसमें कई परिवर्दन किये गए हैं यह तेजस को आने वाली मिसाइलों से बचाने में भी मादद करेगा जिसी ही mid air में रुक कर ही 8G तक move कर सकता है यानि कि कि दोस्तो इस तरीके से जो FOC जो तेजस है वो काफी उनत है IOC वाले तेजस से और इसमें जो integration किये गए हैं वो IOC वाले जो तेजस है उनमें जो जो कमिया देखी गई थी उसके आधार पर इसमें कई परिवर्दन किये गए हैं जो भारतिया Air Force को एक मजबूत बनाने का का करेंगे गहीने दोस्तो इसके अलावा जैसे कि मैं आपको बताया एक इसकी range इसके अलावा media refueling और autocannon जैसी चीजे भी इसमें लगाई गई हैं जो कि इसे और जादा उनत बनाती हैं तो इस तरीके से HL का मानना है कि भारते वायू सेना के जो प्रशन थे या भारते कर आए अब जरू मुझे comment box पर लिख कर बताया है इस वीडियो के लिए इतना ही मिलता हूं यह वीडियो के साथ अब तक लिए नमस्कार जैहीं जै भारत टेकनिकलस को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन दबाएं और हमारे वीडियो की लेटेस जानकारी पाएं